दोस्तों WhatsApp के प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर अब तक बहुत सारी चीज़ें सामने आ चुकी है, लेकिन अभी तक ये क्लियर नहीं हो रहा है कि क्या WhatsApp ने वाकई अपने प्राइवेसी पॉलिसी को यहाँ पर चेंज करने का फैसला किया है। क्या वाकई आपसे वो प्राइवेसी नहीं ली जाएगी जो WhatsApp चाहता है?
तो आज के इस वीडियो में हम आपके सारे डाउट्स को क्लियर करने वाले हैं और आपको बताएँगे कि WhatsApp के नए प्राइवेसी पॉलिसी की स्थिति क्या है, क्या वाकई WhatsApp ने अपने प्राइवेसी पॉलिसी को वापस कर लिया है। जानने के लिए बने रहिए वीडियो के अंत तक।
जैसा कि आपको पता होगा कि WhatsApp आपके सारे जो है डिटेल्स जो है, सारे डाटा जो है वो फेसबुक के साथ शेयर करने के लिए आपको जो है एक्सेप्ट करने के लिए कहा था अपने टर्म एंड कंडीशंस को। अगर आप वैसा नहीं करते तो आपका जो है 8 फरवरी के बाद WhatsApp डिलीट कर दिया जाता। तो दोस्तों WhatsApp एक चैटिंग एप्लीकेशन होने के साथ साथ आपको अब यूपीआई ट्रांजैक्शंस की भी अनुमति देता है, यानी कि यह एक पेमेंट एप्लीकेशन भी बन चुका है। और ऐसे में आपके डाटा जो है थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के साथ शेयर किए जाएँ, ये तो कहीं से भी मुमकिन नहीं होगा और कहीं से भी लोग इसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। आपको पता होगा कि प्राइवेसी पॉलिसी को ही लेके टिकटॉक के साथ लगभग सैकड़ों एप्लीकेशन को बंद किया गया था और ऐसे में कहीं ना कहीं फेसबुक और WhatsApp को भी इंडिया में बैन करने की यहाँ पर मांग उठ रही थी।
WhatsApp
और जहाँ तक मुझे याद है, मैंने कहीं वेबसाइट पे देखा था कि हाई कोर्ट में याचिका दायर की गई है WhatsApp और फेसबुक को बैन करने के लिए। तो कहीं ना कहीं WhatsApp के लिए बहुत बड़ी मुसीबत थी। तो फाइनली WhatsApp ने क्या किया, यहाँ पर टर्म एंड कंडीशंस को चेंज किया है या फिर आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए एक बार फिर से कुछ नया चाल चला है, आज की इस वीडियो में क्लियर बताएँगे आपको। लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं कि WhatsApp की प्राइवेसी पॉलिसी क्या थी। तो दोस्तों सीधे तौर पर अगर हम WhatsApp के प्राइवेसी पॉलिसी की बात करें तो ये आपसे ये एक्सेप्ट करवाना चाहता था कि आप उसे ये डाटा शेयर करने की इजाज़त दे रहे हैं कि आप कौन सा फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, आप किससे कितना देर चैट करते हैं, क्या चैट करते हैं, कॉन्टैक्ट्स आपके फ़ोन में किनके किनके हैं, आप किस नेटवर्क से बात कर रहे हैं, कौन सा सिम कार्ड आप यूज़ कर रहे हैं और यहाँ तक कि आप कौन सा फ़ोन यूज़ कर रहे हैं। और अगर वहीं पे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस की बात करें तो यूपीआई ट्रांजैक्शंस आप कहाँ, किसे, कब, कितना रुपया कर रहे हैं, ये सारी जो है डिटेल्स, जितनी भी गतिविधियाँ आप WhatsApp के ज़रिए करते हैं, ये सारी गतिविधियों का एक डाटा तैयार करके वो जो है फेसबुक के साथ शेयर करने वाला था। तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा धोखा होता WhatsApp यूजर्स के साथ। और अगर इसके टर्म एंड कंडीशन को आप एक्सेप्ट नहीं करते तो ऐसा नहीं था कि वो आपके डाटा को शेयर नहीं करती, बल्कि आपके WhatsApp अकाउंट को ही यहाँ पर डिलीट कर देती 8 फरवरी के बाद। तो यहाँ पर फाइनली लोगों ने विरोध किया और यहाँ पर WhatsApp ने चालाकी से जल्दी से यहाँ पे क्या किया है कि WhatsApp ने अपने नए प्राइवेसी पॉलिसी को फिलहाल जो है रोक दिया है। अभी यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपसे ये प्राइवेसी पॉलिसी जो है उन्होंने वापस कर लिया है, आपसे नहीं लेगी और आपके अकाउंट डिलीट नहीं करेगी। उन्होंने यहाँ पर देखिए साफ तौर पे कहा है कि वो जो है मई तक अपने जो है इस प्राइवेसी पॉलिसी को रोकती है और इतने दिनों में आपको क्या करेगी वो आपको पता होगा ना, अभी आप WhatsApp खोलते होंगे तो आप जब स्टेटस पे जाते होंगे तो वहाँ पर WhatsApp बार-बार कुछ ना कुछ कहने की कोशिश करता है कि वो आपके डाटा को शेयर नहीं करेगी, आपकी प्राइवेसी उसके लिए जो है
प्राथमिकता है, ऐसी बातें जो है अब वहाँ पे शुरू करेगी और ये मई तक आपको ले जाएगी ऐसे ही करते करते, ताकि आपका विश्वास उस पर बन जाए और फाइनली जो है आपको फिर से वही टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करने के लिए कहा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ऐसा ही कुछ होने वाला है आने वाले दिनों में। तो आप जो है जिस तरह से इस बार डटे रहे हैं उस बार भी डटे रहेंगे, नहीं तो अब इंडिया में प्राइवेसी नाम की कोई चीज़ ही नहीं रहने वाली है। तो फाइनली ये थी WhatsApp की प्राइवेसी पॉलिसी की डिटेल्स और अभी जो है प्राइवेसी जो है इन्होंने वापस नहीं किया है, बल्कि इसकी डेट को एक्सटेंड किया है। 8 फरवरी तक आपके अकाउंट डिलीट होने थे, लेकिन अब इसको एक्सटेंड किया है और इसी बीच आपको समझाएगी वो कि वो कौन-कौन से डाटा आपका शेयर करने वाली है फेसबुक के साथ और आपके डाटा को किस तरह से वो शेयर नहीं करेगा। अभी तो यहाँ पे बता रही है ना वो कि आपके चैट को वो कहीं पे शेयर नहीं करेगी, आपके लोकेशन शेयर नहीं करेगी, कॉन्टैक्ट आपका वो सेव नहीं करेगी, मैसेज जो है इन टू एंड इंक्रिप्शन में आती है तो वो पढ़ नहीं पाती है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, सब कुछ WhatsApp के हाथ में है और वो चाहे जब भी कुछ भी कर सकती है यूजर्स के साथ। तो दोस्तों चाहे मई हो या फिर कोई भी महीना, जब भी WhatsApp आपके साथ ये प्राइवेसी पॉलिसी लादने की कोशिश करे, आप WhatsApp ना ही यूज़ करें तो बेहतर है। जी हाँ दोस्तों, कभी भी आप इसके ऐसे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट ना करें, खासकर बिना पढ़े हुए। और दोस्तों इसके विकल्प की अगर हम बात करें ना तो बहुत सारे विकल्प अवेलेबल है WhatsApp के अलावा चैटिंग के लिए, तो आप उसके साथ जा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी WhatsApp की प्राइवेसी पॉलिसी की पूरी डिटेल्स। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो, और मिलते हैं हम किसी और वीडियो में। हमें दीजिए इजाज़त। Thank you.